दोस्तों, अगर आप लोग क्लास ट्वेल्व में हो या फिर क्लास ट्वेल्व कंप्लीट कर चुके हो और अपने करियर को प्लान कर रहे हो और BBA करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं BBA इन HR के बारे में। दोस्तों, किसी भी कंपनी में कोई भी कंपनी ग्रो कब करेगी? जब उसके पास अच्छे एम्प्लॉयज़ होंगे और सभी एम्प्लॉयज़ अच्छे से काम करेंगे। तो एम्प्लॉयज़ को मैनेज करने के लिए सभी बड़ी कंपनीज में एक डिपार्टमेंट होता है जिसको बोलते हैं HR department, human resources department. इस डिपार्टमेंट का काम क्या होता है? ये डिपार्टमेंट जो है वो अपने एम्प्लॉयज़ के परफॉर्मेंस को ट्रैक करती है, अपनी एम्प्लॉयज़ के सारे डिटेल्स को मैनेज करती है और अपने एम्प्लॉयज़ के लिए ट्रेनिंग्स अरेंज करती है और ज़रूरत पड़ने पे कंपनी के लिए नए एम्प्लॉयज़ हायर करती है। तो ये सारा काम करता है HR डिपार्टमेंट। दोस्तों, अगर आपको नए लोगों से बात करने में मज़ा आता है, अगर आपको ग्रुप वर्क करने में मज़ा आता है, अगर आप एक्सट्रोवर्ट हो, तो अगर ये सारी क्वालिटीज़ आपके अंदर है तो ये फील्ड आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगी। BBA in HR, human resources, ये एक चार साल का कोर्स है। यहाँ पे आपने ट्वेल्थ साइंस, कॉमर्स या आर्ट्स किसी भी फील्ड से कंप्लीट किया है, आप यहाँ पे इस कोर्स में एडमिशन ले सकते हो। तो चलिए देखते हैं इस कोर्स में आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़ाई जाएगी। यहाँ पे सबसे पहले आपको बिजनेस मैथमेटिक्स के बारे में पढ़ाया जाएगा। उसके अलावा यहाँ पे ह्यूमन वैल्यूज़ एंड एथिक्स के बारे में पढ़ाया जाएगा, मैनेजमेंट एंड लीडरशिप के बारे में आपको पढ़ाया जाएगा, बिजनेस कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ाया जाएगा, ऑपरेशन एंड मटेरियल मैनेजमेंट के बारे में पढ़ाया जाएगा, नेगोशिएशन स्किल्स के बारे में पढ़ाया जाएगा। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्किल है नेगोशिएशन स्किल। उसके अलावा कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट के बारे में पढ़ाया जाएगा, परफॉर्मेंस एनालिसिस के बारे में पढ़ाया जाएगा कि कोई भी एम्प्लॉय है उसका परफॉर्मेंस कैसे मेजर किया जाए, उसका एनालिसिस कैसे किया जाए, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ाई जाएगी। इंडस्ट्रियल रिलेशंस के बारे में पढ़ाया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पढ़ाई जाएगी। ये पढ़ने के बाद में आपका काम क्या रहेगा, मतलब कि आ, किस डेजिग्नेशन पे या किस लेवल पे आप काम कर सकते हो, तो आप एज अ HR मैनेजर के तौर पे काम कर सकते हो, आप एज अ HR एग्जीक्यूटिव के तौर पे काम कर सकते हो, आप as a employee relation manager के तौर पे काम कर सकते हो, या फिर आप as a public relation manager के तौर पे किसी भी कंपनी में आप काम कर सकते हो। अभी किस कंपनी में आपको जॉब मिलेगा, तो कोई भी बड़ी कंपनी ले लो, कोई भी एमएनसी ले लो, चाहे वो ऑटोमोबाइल सेक्टर में हो, टाटा, ह्युंडई, होंडा, या फिर फूड एंड बेवरेजेस सेक्टर में हो, Amul, Britannia, Nestle, Coca Cola, या फिर टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में हो, जियो, आइडिया, एयरटेल, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स के सेक्टर में हो, एलजी, सैमसंग, नोकिया, कोई भी कंपनी ले लो, सभी कंपनीज में इस तरीके के प्रोफेशनल्स की ज़रूरत होती है।
सैलरी कितनी रहेगी? तो यहाँ पे आपकी स्टार्टिंग सैलरी जो है वो बीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार तक यहाँ पे आपकी सैलरी रहेगी। डिपेंड करता है कि आपके पास कितनी स्किल्स हैं और ये भी डिपेंड करता है कि कॉलेज के किस कॉलेज में आपने ये कोर्स परस्यू किया है और वहाँ पे किस तरीके का प्लेसमेंट है, उसके अकॉर्डिंग आपकी सैलरी जो है वो डिपेंड करेगी। सो दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में, और ऐसे ही career related, job related, education related videos अगर आपको रेगुलर बेसिस पे देखने हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you for watching.